My dear friends और my dear subscribers, एक बार फिर आप लोगों के सामने उपस्थित हूँ अपना एक नया वीडियो लेकर के, एक नई जानकारी के साथ। एक ऐसी जानकारी जो आप सभी लोगों को मदद कर सकती है, हेल्प कर सकती है। और बहुत ही मैं अब मैं कोशिश कर रहा हूँ जो भी मैं वीडियो लेकर के आऊँ बहुत ही सरल भाषा में लेके आऊँ, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को चीज़ समझ में आ जाए। तो ये जो वीडियो मैं लेकर के आया हूँ, ये इसमें मैं बताने वाला हूँ गदूद या प्रोस्टेट की प्रॉब्लम। देखिए, हम सभी जानते हैं एक पर्टिकुलर एज के आने के बाद पुरुषों में एक प्रोस्टेट की ग्रंथि होती है जो कि बढ़ने लगती है और उसको प्रोस्टेटोमेगैली कहते हैं, और वो BPH benign prostatic hyper hypertrophy जो होता है, प्रोस्टेटिक ग्लैंड होता है, जब वो ग्लैंड अपने आकार में बढ़ने लगता है और बढ़ने की वजह से वो क्या करता है, जो उसके थ्रू जो पेशाब की नली जिसे यूरेथ्रा कहते हैं वो जाती है, उस पर वो दबाव डाल जाता है, डालने लगता है, और वो दबाव के कारण जो है वो पेशाब से संबंधित परेशानियां शुरू हो जाती हैं। अमूमन ये देखा गया है कि ये जो प्रोस्टेट बढ़ने वाली जो स्थिति होती है ये 55-60 साल के ऊपर से ये बढ़ना शुरू हो जाता है। पर आजकल मैं केसेस देख रहा हूँ जहाँ पे 40 साल 42 साल के लोगों में भी ये प्रोस्टेट बढ़ने की समस्या आ गई है। तो हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। कभी कभी ये समस्या इतनी ज़्यादा हो जाती है कि normal day to day life में बहुत ज़्यादा अफेक्ट करने लगती है। लोग काफ़ी ज़्यादा इसके इससे लेकर के परेशान हो जाते हैं और इसकी ज़्यादा ट्रीटमेंट ले इसको ट्रीटमेंट लेना पड़ता है। अब ये लोग पूछें क्या हम प्रोस्टेट को बढ़ने से रोक सकते हैं? देखिए, अगर आप वैसे जवाब कहें तो मैं कहूँगा जी नहीं। जिनमें बढ़ना होता वो बढ़ता। फिर भी अगर आपने लाइफस्टाइल अपने अच्छी रखी है, आपने खान पीन अपना अच्छा रखा है, आप एक एक्टिव मेल हैं, आप लाइफ आपकी सेडेंटरी नहीं है, तो अगर आप ऐसी स्थिति है तो यूरिन का कभी आपको इन्फेक्शन नहीं होता है और आप मतलब कि हेल्दी फूड लेते हैं, ये सब जगह, तो आप ये प्रोस्टेटोमेगाली को टाल सकते हैं। पर हम ये देखते हैं कि 70 टू 80 परसेंट मेल्स में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम आती है। कुछ लोगों में थोड़ी प्रॉब्लम आती है तो हल्के में काम निकल जाता है, तो कुछ लोगों में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है तो फिर उनको दवा लेनी पड़ती है और आवश्यकता पड़ने पर उनको ऑपरेशन भी कराना पड़ता है। अब ये प्रोस्टेट होता क्या, देखिए देखिए जो हमारी जो पेशाब की थैली होती है, पेशाब की थैली से एक नलकी जो है वो निकलती है, जिसे यूरेथ्रा कहते हैं, और उस उस यूरेथ्रा के थ्रू पेशाब बाहर आता है। मान लीजिए ये जो हाथ देख रहे हैं पेशाब की थैली है, ये यूरेथ्रा है। ये जो अंगूठी देख रही है मेरे, ये वाली जो गोल्डन वाली, ये जो यूरेथ्रा के चारों तरफ जो लपेटे हुए, ये मान लीजिए ये प्रोस्टेट है। तो आप ये देखिए, इसको इसको देखिए, ये हाथ है मेरा, ब्लैडर है, ये उंगली जो यूरेथ्रा है जिसके थ्रू पेशाब निकलेगा, ये जो है गोल्डन जमा दिख रहे हैं, ये जो है ये मान लीजिए प्रोस्टेट है। ये प्रोस्टेट करता क्या है मेल में? अब जो जैसे मान ली मान ली ये ये, मान ली इसको ये मान ली अंडकोश है तो यहाँ से जब स्पर्म या सीमेन निकलता है तो वो इस, यहाँ पे इसकी ग्रंथि खुलती है और प्रोस्टेट की भी ग्रंथि यहीं पे खुलती है इस एरिया पर। तो प्रोस्टेट भी फ्लूइड सेक्रेट करता है, जिसे कहते हैं प्रोस्टेटिक फ्लूइड। ये सीमन को पतला करता है, सीमन को एक्टिव करता है, सी, सेम, सीमन में स्पर्म में, सॉरी, स्पर्म में आगे बढ़ने की शक्ति देता है। तो ये इसका काम होता है और जिससे कि ये जो है फिर दोनों मिल करके यूरेथ्रा के थ्रू जो है स्पर्म का इजैकुलेशन हो जाता है। तो ये एक तरह हमारे एक तो एक सेक्सुअल ऑर्गन के रूप में हम इसको कह सकते हैं। पर जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है पुरुषों की, तो ये जो है अब ये जो सी है ये बड़ा होने लगता है, फूलने लगता है। ये फूलेगा तो यूरेथ्रा में दबाव देगा, यूरेथ्रा में दबाव देगा तो ये जो हमारा ब्लैडर है, जो मेरा हाथ है, इससे जो पेशाब आना है, अब ये इसने मान लो दबाव कर दिया तो वो पेशाब पे धीरे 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 ये दिक्कत करेगा। अब जैसे कि ये फूल गया है, इसने इस पर दबाव दे दिया है, अब दबाव दे दिया है तो फिर क्या क्या दिक्कत दे सकता है, पेशाब रुक रुक के आ सकता है, पेशाब आप रोक नहीं पाते हैं, एक बार में खुल के पूरा पेशाब नहीं होता है, रात में कई बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है और पेशाब में कभी-कभी खून आ सकता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि प्रोस्टेट, अगर ये किसी को दिक्कत हो रही है, पेशाब की धार पतली हो रही है और कभी-कभी खांसे छींके जोर से तो पेशाब निकल गया, तो कंट्रोल एक तरह से लूज होने लगता है और पेशाब संबंधित दिक्कत होने लगती है, तो समझ लीजिए कि प्रोस्टेट की दिक्कत हो रही है। अगर ऐसी दिक्कत किसी पुरुषों में शुरू हुई है तो सब टाइम मत वेस्ट कीजिए, तुरंत जाकर आपको जनरल सर्जन या यूरोलॉजी से मिलना है। अब वो चाहेगा प्रोस्टेट को देखे बड़ा है कि क्या हुआ है। एक तो देखिए जो मल द्वार में हाथ डाल, उंगली डाल करके वो प्रोस्टेट को ऊपर फील कर सकता है कि वो बड़ा है, कितना बड़ा है, वो पता कर सकता है। नहीं तो फिर वो अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं हम लोग। अल्ट्रासाउंड में हम पता कर सकते हैं कि जो प्रोस्टेट का उसका वेट कितना है। नॉर्मली 20 से 25 ग्राम वेट होता है, अगर ये 45 ग्राम, 60 ग्राम, 120 ग्राम ये है तो वो प्रोस्टेटो, प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी कहते हैं उसको। और दूसरी और चीज़ क्या देखते हैं, अल्ट्रासाउंड करने जाते हैं कि पोस्ट वॉइड यूरिन, मतलब पेशाब करने के बाद कितना पेशाब पेशाब के थैली में बच जाता है। इसलिए जब भी आप प्रोस्टेट का अल्ट्रासाउंड कराने जाते हैं तो डॉक्टर, अल्ट्रासाउंड डॉक्टर पहले भरे पेट में, मतलब भरे पेशाब के थैली में एक अल्ट्रासाउंड करता है, फिर कहता है जाइए पेशाब करके आइए। फिर पेशाब करने आने पर देखता है कितना वो उसमें बच गया है। अमूमन 5 से 10 एम एल या 15 एम एल तक बचता, पर अगर ये ज़्यादा बच रहा है, 80 एम एल, नब्बे एम एल, एक सौ साठ एम एल, दो सौ एम एल, इसका मतलब कि वो प्रोस्टेट में प्रॉब्लम है। तो इस ये दो चीज़ों से डॉक्टर अंदाजा लगा लेता है भाई अब आपको प्रोस्टेट में दिक्कत है। अब ये मान लीजिए आपको प्रोस्टेट में दिक्कत का अंदाजा लग गया, फिर तो क्या है, अब आप करना क्या है। इसका देखिए इलाज दो तरीके से हो सकता है। एक तो मेडिसिन हैं, दवाएं हैं, और दूसरा अगर जो मेडिसिन से क्या नहीं होता है तो फिर उनको हमें ऑपरेशन करना पड़ता है। अब ये मेडिसिन है, उसमें मैं जिसमें टेमोलिसिन है, ड्यूटेस्टेराइड है, एल्फोसिन है, सिल्डोसिन है, यूरीमैक्स डी के नाम से दवा आती है। रात को कहते हैं डॉक्टर, डॉक्टर की एक दवा ले लीजिए। तो जो यूरिमेक्स डी है, ये पेशाब की धार को ठीक करता है और प्रोस्टेट के साइज़ को श्रिंक करने में, उसको प्रोस्टेट के साइज़ को घटाने में मदद करता है। पर इस दवा का असर आने में पंद्रह बीस दिन, एक महीने भी लग जाता है, इसलिए कंटिन्यूस ये दवा लेते रहे, जब तक डॉक्टर ना कहे तब तक आप इस दवा को छोड़ें ना। अब मान लीजिए आपको दवा लेते रहे, आपको लग रहा है आराम नहीं आ रहा, पर अगर आपको प्रोस्टेट के से दवा चल रही है तो एक और जगह जांच होती है जिसे कहते हैं P S A, prostate specific antigen, जिससे ये पता चलता है कि ये बिनाइन दिक्कत है कि या फिर वो मेलिग्नेंट या तो कैंसर तो नहीं हो रहा, तो एक पी एस ए बेसलाइन करा लेना चाहिए। अगर ये चार नैनोग्राम पर डेसीलीटर से नीचे है तो मतलब कि ठीक है, पर अगर ये उससे बड़ा बड़ा है, उससे वैल्यू उसकी ज़्यादा है, इसमें पंद्रह है, सोलह है, अठारह है, ज़्यादा वैल्यू, तो मतलब फिर कैंसर का शक हो सकता है, तो वो उसका जल्दी से उसका पता करके जल्दी से उसका ट्रीटमेंट करा लेना चाहिए। तो एक तो अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए, दूसरा P S A prostate specific antigen की भी जांच जिनको प्रोस्टेट है वो डॉक्टर जरूर करा लेता है, और आपको भी ध्यान रखना चाहिए ये जांच आपकी हो गई हो, जिससे ये पता चले कि जो प्रोस्टेट बढ़ा है वो बिनाइन ही है या तो फिर उसमें मेलिग्नेंसी या ट्यूमर होने के कोई चांसेस तो नहीं है। अगर है तो जल्दी से इलाज करा के आप उसको ठीक कर सकते हैं। अब आ, कुछ लोग कहते हैं भाई ऑपरेशन ना हो, तो अब देखिए ये दवा जो है, ये दवा लेकर के आदमी काफ़ी सारे लोग जो हैं वो अपनी पूरी रेस्ट ऑफ द लाइफ निकाल देते हैं आराम से बगैर किसी दिक्कत के, पर काफ़ी लोगों में ऑपरेशन की भी जरूरत पड़ सकती है और वो पड़ती है तो उसको समय रहते करा लेना चाहिए। अब इसमें ऑपरेशन की किस एक ऑपरेशन जो है जिससे कॉमन ऑपरेशन होता है वो दूरबीन विधि जिसे कहते हैं, वो लैट्रिन के रास्ते दूरबीन डाल जिसे सिस्टोस्कोप कहते हैं वो डाल करके टी यू आर पी कहते हैं, trans urethral resection of prostate, T U R P. अब ये और कई सारी विधियां आ गई हैं जो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा। वो पेशाब के रास्ते होता है, और दूसरा होता है जहाँ पेशाब के रास्ते की व्यवस्था नहीं होती है वहाँ पेशाब का जो ऊपर पेट, निचले पेट में चीरा दे करके, ब्लैडर पेशाब के थैली में चीरा दे करके खोल करके उंगली डाल के प्रोस्टेट को घुमा करके निकाल लेते हैं। उसके बाद चार से छः दिन मरीज को भर्ती रहना पड़ता है अस्पताल में, और धीरे धीरे वो पेशाब की समस्या उसकी ठीक हो जाती है। पर ऑपरेशन करने के कुछ समय बाद तक भी ये समस्या रह सकती है, इसलिए आप पर, परेशान ना हो, धीरे धीरे करके वो ठीक हो जाती है। जैसे कि ये बताया है कि हर ऑपरेशन के थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशन होते हैं, तो प्रोस्टेट के ऑपरेशन में भी कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। इसमें पेशाब में दोबारा दिक्कत आ सकती है, रेट्रोग्रेड इजैकुलेशन जो कि वीर बाहर ना आकर के वीर उल्टा पलट के अंदर की तरफ चला जाता है, और ब्लीडिंग कुछ समय तक हो सकती है, पर वो धीरे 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 कर करके वो चीज़ ठीक हो जाती है, इसलिए उसके लिए आप परेशान ना हो। तो अगर आपको प्रोस्टेट का ऑपरेशन एडवाइस किया गया तो करा लीजिए, क्योंकि और साल में में या छः महीने में एक बार पीएसए की जांच जरूर कर लीजिए जो लोग दवा ले रहे हैं, क्योंकि प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन से कहीं ऐसा ना हो कि बिनाइन होते होते कभी मेलिग्नेंट हो गया और आपको लेट पता चले, क्योंकि ये बहुत तेज़ी से फैलता भी है फिर। तो पीएसए की जांच आप कराते रहिए और दवा ये कुछ लिमिटेड सी दवाएँ हैं, मार्केट में अवेलेबल है, वही दवा से काफ़ी सारे लोगों को आराम मिल जाता है। तो वो दवा सेफ़ दवाएँ हैं, दवा लेते रहिए और लाइफस्टाइल को हेल्दी रखिए। देखिए, हेल्दी फ्रूट लीजिए, ग्रीन लीफी वेजिटेबल लीजिए, वॉक कीजिए, योगा कीजिए और प्रोस्टेट संबंधित आपको योगा मिल जाएँगे, आपको योग गुरु से मिल लीजिए और वो करने से फिर आपका प्रोस्टेट का साइज़ और नहीं बढ़ेगा या तो प्रोस्टेट साइज़ श्रिंक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो कि प्रोस्टेट में आपको मदद कर सकती हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो के माध्यम से मैं बहुत जल्दी में बताने में सक्षम रहा हूँ कि प्रोस्टेट अगर होता क्या है और प्रोस्टेट बढ़ जाए तो क्या दिक्कतें होती हैं और उसके क्या-क्या समाधान अवेलेबल हैं। इसके पहले भी मैं प्रोस्टेट पे एक वीडियो बना चुका हूँ, पर वो सरल भाषा में नहीं था, तो मैंने एक बार चाहा कि अब मैं आगे ज़्यादातर वीडियो, देखिए मैं वीडियोस मेडिकल स्टूडेंट के लिए भी लेके आया हूँ, तो मैं कुछ कॉम्प्लिकेटेड टर्म्स यूज़ करता हूँ। अब मैं जो वीडियो लेके आऊँगा वो मैं आम पब्लिक के लिए लेकर के आऊँगा, आम भाषा में लेकर के आऊँगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों को वो समझ में आ सके। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारा समझ में आ गया होगा। इस सम, इस वीडियो संबंध में या प्रोस्टेट के संबंध में अगर आप कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं श्योर उसका जवाब दूंगा। और बीमारी है, ज़्यादा भयभीत होने की ज़रूरत नहीं। प्रोस्टेट समझ लीजिए अब आदमियों के लिए जैसे कि महिलाओं में के लिए कुछ बीमारी होती है, आदमियों में ये बीमारी है जो कि एज के साथ आ जाती है। तो लेकिन सही समय से अगर आप इसको टैकल कर लेंगे तो प्रोस्टेट की समस्या से बहुत ईजिली आप निकल पाएंगे। नहीं तो देखिए पेशाब संबंधित दिक्कत बहुत समस्या होती है आपको, बाहर बाहर जा रहे हैं, अचानक पेशाब लग गई, पेशाब पेशाब रोकना है तो बहुत ही सोशली आपको बहुत ही बुरा सा लगता है। तो समय रहते ही आप इसका इलाज कर लीजिए। दवा डॉक्टर लिखता है तो दवा शुरू कर दीजिए। दवा असर आने में थोड़ा टाइम लगता है, पर वो बहुत अच्छा रिजल्ट्स हैं दवा के, तो समय समय पर आप दवा ले सकते हैं। तो मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं फिर अपने सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन ही मेरा मोटिवेशन है। मैं नए नए वीडियो लेकर के आता रहूँगा। ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।